भारतिया टीम को T20 World Cup 2024 की तुरंद बाद जिंबाम्बे के खिलाफ 5 T20 मैचों के स्रीज खिलना है और उसके बाद टीम इंडिया को स्री लंका के खिलाफ एकर सुमाचक और सांधार स्रीज खिलना है तो भारत बनाम स्री लंका के विच होने वाली इस स्रीज का पूरा स्टेड भारत बनाम स्री लंका के विच कितने ODI, कितने T20, कितने टेस्ट मैचों के खिली जाएगी सभी मैचेस कब और कहां पर खेले जाएगे इसे वीडियो में आपको पूरी विस्ताथ से दिखाने और बताने वाले हैं तो बढ़ते हैं वीडियो के और टीम इंडिया को साल करना है यानि कि इंडिया टोराफ स्री लंका दूब हसाल चोविस अब भारत ये टीम को स्री लंका दोरे पर कुल तीन ODI और तीन T20 मैचों के खिलना है यहां पर कोई भी टेस्ट मैचों की तरीस नहीं जखी गए अब भारत बनाम स्री लंका के बीच होने वाले तीन ODI और 3 T20 मैचों की रिष्ट के सभी मेंचेज सभी मुकाबले स्री लंका में खेले जाएगे अब बात तरीस के डेट और तारीख के बारे में तो इंडियो वर्स स्री लंका के बीच ये तीन ODI और तीन T20 मैचों की रिष्ट जुलाई और अगस्त के महिने में क्वेले जाएगी जिहां 27 जुलाई 2024 से यह 30 स्टार्ट होने जाज जाई है जो 7 अगस्त 2024 तक यह पूरी 30 स्रीलंका में खेली जाएगी तो इंडियो वस्ट स्रीलंका के बीच होने वाले तीन ओडियाई और तीन टीट्वंटी मेचों की स्रीज का पूरा सेडियूल और कैरे करम कुछ इस तरह स है जहां टीम इंडिया को स्रीलंका दोरे पर सबसे पहले तीन टीट्वंटी मेचों की 30 का पहला टीट्वंटी मुकाबला इंडियो वस्ट स्रीलंका के बीच 27 जुलाई 2024 को खेला जाएगा तो वहीं दूसरा टीट्वंटी मुकाबला इंडियो वस्ट स्रीलंका के बीच 28 जुलाई 2024 को खेला जागा तो वहीं T23 का तीसरा और आकरी T20 मुकाबला भारत ब्राम स्री लंका के बीच तीस जुलाई 2024 को खेला जाएगा एविनिंग यानि कि साम में स्टार्ट होने वाने भारतिय समयनों साल साम को साथ बजे से सभी T20 मैचे स्टार्ट होंगे पहला दूस 2024 को खेला जाएगा तो फुरुर दूस्टा 우dai मुकाबला भारत बनांव स्री लंका के पीच चार अगस्त दोबें स््टार्ट होने वाले हुआ सब्सक्राइब कर दोपेर में धाई बज़े से जानी के टू थर्टी पीम से यह रात रीज का पूरा सेडियल और का रिकरम में मिद करतों की वीडियो च्छेले को यह अपनी पर ते किर जोड़ी और अगर आप डेली आई पिल और किरिकेट से जोड़ी हर एक न्यूजिन अप्डेट सबसे पहले पाना चाते हैं हर चोटी बड़ी अप्डेट पलपल की खबर सबसे पहले पाना चाते हैं तो भी फटा फटा मैं टेलेग्राम चैनल को जोइन कर लीजिए लिंक उसका इसक्राइब कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है